नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
साहेबगंज में गंगा नदी में मगरमच्छ है, पानी में न जाए। साहेबगंज में गंगा नदी में मगरमच्छ है, ये बात उस वक्त और पुख्ता हो गई जब मछुआरों के जाल में मगरमच्छ के एक बच्चे का शव फंसा पाया गया। इसको लेकर डीएफओ ने लोगों से सावधानी बरतने की अपील की है। बता दें, गंगा नदी में बेवजह नहीं जाए और न ही स्नान करे। नदी पार करना हो तो सोच समझकर और सावधानी से करे, ये कहना है साहेबगंज डीएफओ मनीष तिवारी का। आगे उन्होंने कहा है कि गंगा नदी में इन दिनों मगरमच्छ का देखना खतरे से खाली नहीं है। साहेबगंज में मगरमच्छ देखे जाने को लेकर डीएफओ ने कहा है कि अमूमन गंगा नदी में मगरमच्छ नहीं दिखता था, लेकिन हाल के दिनों में नदी में मगरमच्छ नजर आ रहा है। इसे लोगों को सावधान रहने की जरूरत है। साथ ही ऐसे जीव को जाल में फंसाने के उसे बजाय सुरक्षा प्रदान करे। डीएफओ ने मछुआरों से अपील करते हुए कहा है कि वो चार इंच से कम जाल का इस्तेमाल न करें, अगर पकड़े जाएंगे तो उन पर कानूनी कार्रवाई होगी। सुखाड़ की ओर बढ़ रहा पूर्वी सिंहभूम। दक्षिण पश्चिमी मानसून के बेरुखी ने पूर्वी सिंहभूम जिले के किसानों के माथे पर चिंता की लकीर खींच दी है। वर्षा नहीं होने से जहां धान की रोपनी बंद है, वहीं खरीफ फसलों की बुआई भी प्रभावित हुई है। इसके साथ साथ मानसून के दौरान होने वाली सब्जी की फसल भी सूखने के कगार पर पहुंच गई है। कुल मिलाकर किसानों के माथे पर चिंता की लकीर दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। किसानों में सुखाड़ की चिंता सताने लगी है। जिले में धान की रोपनी का लक्ष्य पिछले वर्ष की तरह एक लाख दस हजार हेक्टेयर भूमि पर रखा गया है, लेकिन जुलाई माह में नग्न वर्षा के कारण मात्र पाँच पॉइंट जीरो छः प्रतिशत ही धान की रोपनी हो पाई है। यही स्थिति अन्य खरीफ फसलों की भी है। खेतों में पानी नहीं रहने के कारण फसलों को बचाना अब किसानों के लिए चुनौती बन गई है। वैसे Jharkhand में इस बार मानसून थोड़ा विलंब से पहुंचा। अक्सर 15 जून से मानसून का प्रवेश हो जाता था, लेकिन इस बार 20 जून के बाद एंट्री हुई है। श्रावणी मेला ड्यूटी में आए रांची के पुलिस जवान की मौत। श्रावणी मेला 2023 की ड्यूटी में देवघर आए रांची जिला बल के 55 वर्षीय एक जवान की मौत हृदय गति रुक जाने से हो गई है। मृत जवान का नाम जूलियस कुजूर गुमला जिले के रायडीह थाना क्षेत्र के तुरीडीह गांव का रहने वाला था। पुलिस को दिए गए बयान में Jharkhand police men's association Ranchi के संयुक्त मंत्री दिलीप कुमार ने कहा है कि मृतक वर्ष 2009 में आरक्षी के पद पर रांची जिला बल में बहाल हुआ था। वह साक्षर आरक्षी से सहायक अवर निरीक्षक पद पर ट्रेनिंग के लिए पदमा में प्रतिनियुक्त पर गया था। पदमा से वह श्रावणी मेला विधि व्यवस्था ड्यूटी के लिए देवघर आया था।
अनुबंध कर्मियों को नियमित करने में जुटी Hemant सरकार। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में अनुबंध पर कार्यरत कर्मियों को नियमित करने की तैयारी शुरू हो गई है। सरकार के द्वारा पिछले दिनों सभी विभागों में 10 वर्ष से अधिक समय से कार्यरत कर्मियों की सूची तैयार कर ली गई थी, जिसमें सर्वाधिक होमगार्ड जवानों की संख्या है। जानकारी के मुताबिक जिले से लेकर प्रदेश स्तर तक में करीब दो लाख अट्ठाईस हजार कर्मी अनुबंध पर हैं। अनुबंध पर काम करने वालों की संख्या स्वास्थ्य और ग्रामीण विकास विभाग में सर्वाधिक है। सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन के अनुरूप इन कर्मचारियों को नियमित करना सरकार के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। हालांकि राज्य सरकार के विभागों में रिक्तियां हैं, ऐसे में सरकार पूरी तरह मंथन करने के बाद इस पर निर्णय लेने के मूड में है। Jharkhand के कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। Jharkhand में राजधानी Ranchi सहित आसपास के कई जिलों में अगले कुछ घंटों में भारी बारिश का पूर्वानुमान है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक Ranchi तथा आसपास के जिलों में मेघगर्जन के साथ साथ मध्य दर्जे की बारिश की संभावना है। गौरतलब है कि Ranchi में बुधवार की देर शाम को भी हल्की बारिश हुई थी। बारिश की वजह से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। वहीं गुरुवार को सुबह मौसम मिला जुला रहा। अधिकांश समय आसमान में बादल छाए रहे, बीच बीच में हल्की धूप भी खिली है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के मुताबिक 1 जुलाई से अब तक Jharkhand में एक सौ अड़सठ मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। हालांकि सामान्य तौर पर इस अवधि में दो सौ छियानवे मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। पलामू में ट्रक ने दो छात्रों को रौंदा। पलामू जिले के नवा बाजार थाने के तुकबेरा बाना बाजार के समीप गुरुवार की सुबह में स्कूल जा रहे दो छात्रों को ट्रक ने रौंद दिया है। नेशनल हाईवे एक सौ उनचालीस पर ट्रक की चपेट में आने से दोनों छात्र गंभीर रूप से घायल हो गए। इसमें एक की मौत इलाज के दौरान हो गई है, वहीं दूसरा गंभीर रूप से घायल है। घायल छात्र प्रत्यूष कुमार का इलाज मेदिनीनगर के M R M C H में चल रहा है। ट्रक औरंगाबाद से मेदिनीनगर की ओर जा रहा था। घटना के बाद ट्रक चालक गाड़ी लेकर भाग निकला है। वहीं जानकारी के अनुसार 8 से 10 की संख्या में टुकबेरा राजकीय मध्य विद्यालय के छात्र स्कूल जा रहे थे। कांवरियों को गर्मी से राहत दे रही इंद्र वर्षा। दिन बीतने के साथ श्रावणी मेला भी परवान पर चढ़ने लगा है। बुधवार को दोपहर बाद से dumka से लेकर शिवगंगा घाट तक कांवरियों की भीड़ बढ़ती देखी गई। वहीं रास्ते भर कांवरिया बोल बम का महामंत्र जपते हुए आगे बढ़ते दिखे। दोपहर के बाद पूरा शिवगंगा तट कांवरियों से पट गया। इससे पहले अहले सुबह मंदिर का पट खुलने के बाद कांवरियों की कतार तिवारी चौक से मंदिर तक भेजने की व्यवस्था की गई थी। जलार्पण प्रारंभ होने के आधा घंटे के अंदर शिवराम झा चौक तक दिन के 10 बजे से हनुमान मंदिर से सीधे मंदिर तक भेजने की व्यवस्था जारी रही। वहीं दोपहर में भीड़ बढ़ने के बाद कतार लंबी होती चली गई। बता दें, सुलभ जलार्पण के लिए जहां बाबा मंदिर में कांवरियों की सुविधा को लेकर दो अर्घा लगाया गया है, जिससे एक बाबा मंदिर के मंझला खंड में और दूसरा निकास द्वार के बगल में है। वहीं भीड़ के कारण मां पार्वती मंदिर के गर्भगृह तक नहीं जा पाने वालों के लिए बाहर जलार्पण की व्यवस्था की गई है।
रिम्स में नर्स की भारी कमी, उनतीस सौ चौरानवे के जगह सात सौ कार्यरत। Jharkhand के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स में मरीजों की संख्या बढ़ी है, जबकि इसकी तुलना में उनकी देखभाल करने वाले नर्सों की संख्या काफ़ी कम है। इसका खामियाजा मरीजों का भुगतना पड़ता है। बता दें, इंडियन नर्सिंग काउंसिल की मानकों के हिसाब से भी रिम्स में नर्सों की भारी कमी है। रिम्स में फिलहाल उनतीस सौ चौरानवे नर्सों की जरूरत है, जबकि सात सौ ही कार्यरत हैं। यह संख्या आरएमसीएच के समय तेईस साल पूर्व स्वीकृत थी, जबकि आज के हालात अलग हैं। जेएसएससी ने जारी किया परीक्षा नोटिफिकेशन। Jharkhand में कर्मचारी चयन आयोग द्वारा संचालित जूनियर इंजीनियर की परीक्षा की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल जेएसएससी ने परीक्षा को लेकर संभावित तिथि जारी कर दी है। आयोग की सूचना के अनुसार परीक्षा का आयोजन दो सितंबर को संभावित है। ये परीक्षा राज्य भर के तमाम सभी जिलों में संपन्न होगी। वहीं प्रवेश पत्र की डाउनलोड करने की तिथि की घोषणा अभी नहीं हुई है। जेएसएससी ने कहा है कि एडमिट कार्ड जारी करने की तिथि अब J S S C dot N I C dot in पर यथाशीघ्र प्रकाशित की जाएगी। हालाँकि सूत्रों की माने तो प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की तिथि परीक्षा से दो सप्ताह पूर्व जारी कर दी जाएगी। ज्ञात हो कि ये नियुक्तियाँ नियमित और बैकलॉग दोनों के लिए है। हजारीबाग में ट्रक से टकराई कार, दो सगे भाइयों की मौत। Jharkhand के हजारीबाग में भीषण हादसा हुआ है। कार दुर्घटना में दो सगे भाइयों की मौत हो गई। तीन लोग गंभीर रूप से जख्मी हैं। वहीं घायलों को रिम्स में भर्ती कराया गया है। मृतकों की पहचान 45 वर्षीय संतोष केसरी और 40 वर्षीय दीपक केसरी के रूप में की गई। घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक कार सवार देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ धाम से दर्शन पूजा के बाद वापस लौट रहे थे। बगोदर में खड़ी मोड़ के पास उनकी गाड़ी सड़क किनारे खड़ी कार से टकरा गई। घटनास्थल पर ही दोनों भाइयों की मौत हो गई। बगोदर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर घायलों को रेस्क्यू किया और अस्पताल तक पहुंचाया है। Jharkhand में 28 जुलाई से 3 अगस्त तक माओवादी मनाएँगे शहीद सप्ताह। नक्सली संगठन भाकपा माओवादियों ने 28 जुलाई से लेकर 3 अगस्त तक शहीद सप्ताह मनाने का ऐलान किया है। Jharkhand में अपनी खोई ताकत को वापस पाने के लिए माओवादी शहीद सप्ताह के दौरान हिंसक वारदातों को अंजाम दे सकते हैं। नक्सली संगठन के संस्थापक चारू मजूमदार और कन्हैया चटर्जी की याद में शहीद स्मृति सप्ताह मनाए आते हैं। साथ ही साल भर में पुलिस की गोलियों से मारे गए नक्सलियों को भी शहीद बताते हैं और उनकी याद में अंदरूनी क्षेत्रों में नक्सलियों की ओर से बनाए जाने वाले शहीद स्मारक पर श्रद्धांजलि देते हैं। भाकपा माओवादी पुलिस मुठभेड़ में मारे गए अपने साथियों की याद में हर साल शहीद सप्ताह मनाते हैं। कमजोर एवं अभिवंचित वर्ग के बच्चों को बारहवीं तक निःशुल्क शिक्षा के लिए भूख हड़ताल पर बैठे अभिभावक। Jharkhand में नई शिक्षा नीति 2020 को पूर्णतः लागू करने की मांग को लेकर स्कूली बच्चों के अभिभावक गुरुवार को उपायुक्त कार्यालय के समक्ष एक दिवसीय भूख हड़ताल पर बैठे।
इस दौरान जमशेदपुर अभिभावक संघ की ओर से मुख्यमंत्री के नाम उपायुक्त कार्यालय में एक ज्ञापन भी सौंपा गया, जिसमें नई शिक्षा नीति के प्रावधानों को पूरी तरह से पूरे राज्य में लागू करने की मांग की गई। हड़ताली अभिभावकों का नेतृत्व कर रहे संघ के अध्यक्ष डॉक्टर उमेश कुमार ने कहा है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की धारा बारह एक के सी के प्रावधान में अभिवंचित एवं कमजोर वर्ग के बच्चों को Jharkhand राज्य के निजी की स्कूलों में प्रवेश कक्षा में आरक्षित सीट पर नामांकन शुरू हुए थे। उन्होंने कहा है कि प्रावधान के तहत स्कूलों में नामांकन प्राप्त बच्चों को कक्षा आठवीं तक निःशुल्क शिक्षा पाने का अधिकार प्राप्त है। आरटीई अधिनियम के Jharkhand राज्य में लागू होने के दौरान स्कूल में नामांकन प्राप्त बच्चे अब कक्षा आठवीं पास कर कक्षा नौवीं कक्षा में पहुंच गए हैं। इन बच्चों से संबंधित स्कूल प्रबंधन अब स्कूल फीस की मांग कर रहे हैं। ऐसे में आठवीं कक्षा पास कर नौवीं में प्रमोट हो चुके अभिवंचित एवं कमजोर वर्ग के बच्चों के अभिभावकों की आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है कि वे फीस दे सके। ऐसे में पैसे अभाव में इन बच्चों की शिक्षा अधर में लटकी हुई नजर आ रही है। धन्यवाद।